वो राजद के एजेंट के रूप में आज काम करना शुरू किए हैं।
हम्म हम्म
हमने उनको टिकट दिया, वो भगोड़ा निकले, तो वहाँ चुनाव लड़े नहीं। लालू यादव के विषय में उन्होंने बिहार के यादवों को बहुत दिन तक गफलत में रखा।
हम्म
लालू यादव बिहार में यादव विरोधी परिवार है। की बार चार सौ पार जिसमें चालीस देगा बिहार, यह तय मानिए।
कुछ कम। हम्म हम्म
तेजस्वी यादव ने क्या कहा कि आप एन डी ए को वोट दे दीजिए। राहुल गांधी के आसपास जितने लोग हैं सभी माओवाद का लाल किताब, कार्ल मार्क्स का दास कैपिटल पढ़ने वाले लोग हैं।
हम्म हम्म हम्म
आप देखिए ना, देश का विभाजन धर्म के आधार पर करवाया कांग्रेस ने।
नमस्कार, N M F news देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ Abhishek pundir. देश में लोकसभा चुनाव का बिगुल बज चुका है, पहले चरण का मतदान हो चुका है और दूसरे चरण का मतदान छब्बीस अप्रैल को होने वाला है, जिसे लेकर तमाम तरह की बातें चल रही हैं, क्योंकि देश की राजनीति में पहले चरण के बाद मुद्दे भी बदल गए हैं। जो विपक्ष के पास मुद्दा महंगाई बेरोजगारी का था, वो मुद्दा अब हिंदू मुसलमान पर आ चुका है। प्रधानमंत्री मोदी लगातार अपनी रैलियों से, अपने भाषणों में कांग्रेस पार्टी को घेर रहे हैं और जब से प्रधानमंत्री ने नारा दिया है चार सौ पार का, तब से लगता है विपक्ष की जड़ें हिली हुई हैं और विपक्ष जीत की कम बात करता है, मोदी की सीटें कम करने की ज्यादा बात करता है। तो आज हमारे साथ बिहार से एक बहुत खास मेहमान मौजूद हैं, नीरज कुमार नीरज कुमार जी, जो बिहार बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद सर।
जब से लोकसभा चुनाव का बिगुल बजा है, अगर देश की राजनीति के केंद्र में कोई राज्य है तो वो बिहार ही है। चल क्या रहा है बिहार में?
देखिए, बिहार के लोग राजनीतिक सामाजिक रूप से बड़े चेतना वाले हैं, शुरू से है।
जी।
वहाँ के नस नस में लोग, वहाँ के बच्चे भी राजनीति को समझते हैं। ये बिहार की खासियत है। प्रबुद्ध बिहार के लोग इतने होते हैं कि वो देश की राजनीति को समझते हैं।
अच्छा, ये बात कितनी सही है कि बिहार का जो युवा है, जब वो कॉलेज करता है, कॉलेज में जाता है, तो पॉलिटिकल साइंस जरूर लेता है अपने सब्जेक्ट में?
नहीं, ऐसा नहीं है। बिहार के बच्चे सभी सब्जेक्ट को पढ़ते हैं और सभी क्षेत्रों में आप यहाँ दिल्ली में देखेंगे कई एक बिहार के ब्यूरोक्रेट्स, इंजीनियर्स आपको मिलेंगे जो हर हर क्षेत्रों में काम कर रहे हैं।
हम्म जी
हाँ, लेकिन राजनीति वहाँ के एक गुण है कि जो राजनीति को लोग समझते हैं, चाहे सब्जेक्ट वो कोई पढ़े, वो राजनीति को समझते हैं।
हम्म अच्छा, दो हज़ार उन्नीस का जो आंकड़ा था, जो रिजल्ट थे बीजेपी के लिए, वो दोहरा रहे हैं या उससे बेहतर या फिर कुछ कम?
जी नहीं, अब की बार चार सौ पार जिसमें चालीस देगा बिहार, यह तय मानिए।
हम्म
और ये इंडिया अलायंस के लोग थक चुके, अब उनको भी समझ में आ रहा है। अभी देखिए ना, पूर्णिया में तेजस्वी यादव ने क्या कहा कि आप एन डी ए को वोट दे दीजिए, तो वो
हम्म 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 पप्पू यादव को ना दीजिए, भले ही आप इंडिया को दें या एन डी ए को दें।
एन डी ए को दे दीजिए, तो वो चुनाव मतलब हार चुके हैं पहले ही, वो मानसिक रूप से उनका मनोबल टूट चुका है, उन्हें पता चल गया है कि वो चुनाव हारने वाले हैं।
हम्म
और हारे भी क्यों ना, एक तरफ दस साल का मोदी जी का शानदार ट्रैक रिकॉर्ड जिसमें देश ने हर क्षेत्र में नई ऊंचाइयों को प्राप्त किया, और और अगले पच्चीस साल का विजन कि दो हज़ार सैंतालीस तक कैसे भारत को विकसित राष्ट्र बनाएंगे, वही इंडिया अलायंस के पास क्या है?
हम्म हम्म
कुछ नहीं है। उनका विजन पूछिए तो सिर्फ और सिर्फ इतना कि जात पात की राजनीति करेंगे, इससे ऊपर वो अपनी सोच को ले ही नहीं जा पा रहे।
हम्म
और अभी कांग्रेस का जो हाल हो रहा है, आप देखिए, राहुल गांधी के आसपास जितने लोग हैं सभी माओवाद का लाल किताब, कार्ल मार्क्स का दास कैपिटल पढ़ने वाले लोग हैं।
हम्म हम्म हम्म
तभी जो उनका मैनिफेस्टो बना है उसमें उन्होंने distribution of redistribution of wealth की बात उन्होंने की है, जिसकी चर्चा अभी आप कर भी रहे थे।
हम्म हम्म जी।
उनका कहना है कि वो जो सरकार में अगर गलती से वो आ गए तो महिलाओं के गहनों का गहने का सर्वे करवाएंगे और उसको लेकर के वो जिसकी संख्या जितनी ज़्यादा जिस जाति की है उससे बांटेंगे।
हम्म हम्म हम्म
ये कंप्लीटली एक कम्युनिस्ट और माओवाद का सोच है।
हाँ, वो तो सही है, लेकिन उन्होंने माइनॉरिटी की बात की, लेकिन प्रधानमंत्री सीधा मुसलमान की बात कर रहे हैं कि उनका कहना ऐसा है कि मुसलमानों को देंगे, ऐसा विपक्ष का कहना है।
देखिए, बिल्कुल नहीं, प्रधानमंत्री उन्होंने क्या कहा, मनमोहन सिंह ने क्या कहा था, बात करिए ना।
हम्म
मनमोहन सिंह ने दो हज़ार छह में क्या बयान दिया था?
हम्म
उन्होंने भी बात की थी माइनॉरिटीज की, लेकिन उन्होंने लास्ट में एक शब्द जोर देकर कहा था कि विशेषकर खासकर अल्पसंख्यक मुसलमानों का।
हम्म हम्म
तो कांग्रेस की नीति में हमेशा से ये रहा है कि वो मुसलमानों के तुष्टिकरण की बात करती ही करती है और नेहरू के समय से करती आ रही है।
हम्म हम्म हम्म
आप देखिए ना, देश का विभाजन धर्म के आधार पर करवाया कांग्रेस ने।
हम्म हम्म
कर्नाटक में आप देखिए चार प्रतिशत मुस्लिमों को आरक्षण दिया संविधान के विरुद्ध जाकर।
हम्म हम्म
संविधान में कहीं भी ऐसा नहीं है कि आप धर्म के आधार पर आप आरक्षण देंगे।
कर्नाटक की बात करें, कर्नाटक में आज फिर एक ऐसा आदेश दिया गया मुस्लिमों को आरक्षण की बात, जैसे मैं खबर देख रहा था कि उनको ओ बी सी में लेकर आया जाएगा।
क्या क्या दिया गया? हाँ, ये मैं, मैं उस पर आ रहा हूँ।
अलग अलग हथकंडे अपना रहे हैं।
सत्ताईस प्रतिशत जो ओ बी सी का आरक्षण है इस देश में, उसमें भी छह प्रतिशत ये लोग कम करके मुस्लिमों को देने जा रहे हैं।
हम्म
तो एस सी एस टी की हकमारी, ओ बी सी बी सी की हकमारी करी लोग मुस्लिमों के तुष्टिकरण की बात करते हैं।
हम्म
ये यही कांग्रेस का एजेंडा शुरू से रहा है। देश का विभाजन करना हो तो भी उसमें भी देखिए धर्म के आधार पर किया।
हम्म
वही पश्चिम बंगाल में देख लीजिए, नौकरियों में हर जगह S C S T O B C E B C की हकमारी कर।
चलिए उस पर उस पर भी मैं आऊंगा, ये लंबा विषय है, इस पर भी आराम से बात करेंगे।
जी।
लेकिन पहले मुझे बताइए कि पूर्णिया में पप्पू यादव से नाराज क्यों है लालू यादव?
हम्म देखिए लालू यादव हम्म
देखिए, गठबंधन हुआ, कांग्रेस में पप्पू यादव गए, जाहिर सी तौर जाहिर बात है पर्दे के पीछे डील जरूर होगी कि मुझे टिकट चाहिए, उसी लिए वो कांग्रेस में गए भी।
गए।
गठबंधन भी बिहार में है लालू यादव का और कांग्रेस पार्टी का, उसके बावजूद पूर्णिया में क्यों खड़े हो गए लालू यादव?
देखिए ला, लालू यादव के विषय में उस उन्होंने बिहार के यादवों को बहुत दिन तक गफलत में रखा।
हम्म
लालू यादव बिहार में यादव विरोधी परिवार है।
हम्म
वह सिर्फ और सिर्फ यादव मतलब अपना परिवार, बेटा, बेटी, पत्नी और साला, यही समझते हैं।
हम्म
इसके अलावा किसी यादव को वो बिहार में पनपने देना नहीं चाहते।
हम्म
पप्पू यादव भी एक यादव का बेटा है, तो कभी लालू यादव नहीं चाहते कि कोई दूसरा यादव उनके तेजस्वी के सामने खड़ा भी हो पाए।
हम्म
ये उनकी मंशा रही है, जिसको बिहार के यादवों ने भी समझ लिया है भली भांति।
मतलब लालू यादव के बाद अगर कोई यादवों का नेता होगा तो तेजस्वी यादव।
यहाँ लालू की यही मंशा, हालांकि बिहार की जनता ऐसा नहीं मान रही, लेकिन लालू जी इसी प्रयास में लगे।
हम्म
और इंडिया अलायंस के सभी दल, सोनिया गांधी अपने बेटा को एस्टेब्लिश करने के चक्कर में है, लालू जी अपने बेटा को करने के चक्कर में है, ये लोग बेटा के चक्कर में है, वहीं मोदी जी देश को आगे बढ़ाने के चक्कर में है, एस्टेब्लिश करने के चक्कर में।
हम्म अच्छा, इसमें मैं एक नाम कन्हैया कुमार का और जोड़ना चाहूंगा।
जी
ऐसा कहा जाता है, बिहार से ऐसी खबरें आती हैं कि कन्हैया कुमार हो या फिर पप्पू यादव हो, नहीं देख सकते जो है लालू यादव अपने बेटे के सामने किसी को भी।
हम्म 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 नहीं देख सकते। कन्हैया कुमार तो पहले भी चुनाव हार चुके हैं बेगूसराय से, अभी यहाँ से लड़ रहे हैं, यहाँ से भी वो हारेंगे, तो कोई खास मैटर नहीं है।
हम्म हम्म
वो तो जो मैनिफेस्टो कांग्रेस का है उस पर भी देखिए ना, सी पी आई का, कम्युनिस्ट का, माओवाद का प्रभाव है।
हम्म
तो कांग्रेस अब बदल चुकी है, पहले वाली कांग्रेस रही नहीं, अब ये कम्युनिस्ट की विचारधारा वाली, माओवाद विचारधारा वाली कांग्रेस हो चुकी है।
हम्म चलिए, Pawan Singh पर अगर थोड़ी सी बात करें तो Pawan Singh को आपने टिकट दिया आसनसोल से, लेकिन उन्होंने टिकट वापस कर दिया।
हम्म हम्म
उसके बाद वो आपसे जो है बगावत करके जो है टिकट चुनाव लड़ रहे हैं। फिर मतलब पर्दे आगे सामने जो खबरें हैं वो तो हमें पता है नीरज जी, पर्दे के पीछे क्या कुछ हुआ वो बताइएगा।
अरे भगो हम्म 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 पर्दे के पीछे कुछ नहीं हुआ। देखिए, राजनीति में पर्दे के पीछे कुछ नहीं होता, सार्वजनिक मंच पे यहाँ बातें होती हैं, सार्वजनिक बातें होती हैं। वो राजद के एजेंट के रूप में आज काम करना शुरू किए हैं।
हम्म हम्म
हमने इनको टिकट दिया, वो भगोरा निकले, तो वहाँ चुनाव लड़े नहीं, और यहाँ वो राजद के एजेंट के रूप में काम करने आ गए हैं।
हम्म हम्म
ठीक है, ग्लैमर की दुनिया से वो आए हैं तो थोड़ा भीड़ लगता होगा कि भीड़ है, लोग उनको देखने आते हैं, लेकिन भीड़ और वोट दोनों में बड़ा अंतर होता है साहब।
हम्म हम्म हम्म
वोट उनको नहीं मिलने जा रहा है। वहाँ जो हमारे एन डी ए के प्रत्याशी हैं, बहुत शानदार मतों से वहाँ जीत वो हासिल करेंगे।
हम्म अच्छा, ये बताइए, उन्होंने बात करने की कोशिश की कि भाई मुझे आसनसोल से नहीं बिहार से दे दीजिए टिकट किसी सीट पर,
नहीं, उन्होंने उनके मन में क्या था उन्होंने किसी से बात नहीं की, नहीं किया, कुछ नहीं किया।
शेयर नहीं किया?
उन्होंने कहा कि जब पार्टी ने टिकट, बीजेपी ऐसी पार्टी का आपको टिकट देती तो निश्चित रूप से आपको उसका सम्मान करना चाहिए।
हम्म हम्म
वो आपने नहीं किया, आप में दम नहीं था, आप भगोड़े थे, आप वहां से भाग गए।
हम्म अच्छा, आपने बात की कि भीड़ और वोट दोनों अलग चीज हैं, तो अगर मैं इस परिप्रेक्ष्य में Manish Kashyap का अगर नाम लूं, उनके पीछे बहुत भीड़ है, फैन फॉलोइंग भी बहुत है, एक यूट्यूबर रहे हैं, जेल भी काट कर आए हैं नौ महीने की, जेल से जब वो आए हैं जब से, उसके बाद से उनका जो फैन फॉलोइंग है बिहार में बढ़ा है या फिर वो भी सिर्फ एक भीड़ है?
जी बिल्कुल बिल्कुल। हम्म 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 देखिए, यूट्यूब पे फैन फॉलोइंग बढ़ना अलग विषय है और वोट लेना अलग विषय है। मैं बार बार कह रहा हूँ, वोट के लिए आपको जमीन से जुड़ा होना होता है, जनता से आपका कनेक्शन, कनेक्टिविटी होनी चाहिए, जो कि आज की तारीख में।
हम्म हम्म नहीं, हमने जनता से भी बात की बिहार में, हमारी एक टीम कई दिन बिहार में जो है लगातार रही, अभी भी काम कर रही है, तो जनता के बीच Manish Kashyap का प्रभाव है, लोग बात करते हैं Manish Kashyap की।
हाँ। हम्म नहीं प्रभाव। देखिए बात,
हालांकि संजय जायसवाल नो डाउट एक बहुत मजबूत कैंडिडेट है वहां आपके, परेशानी बढ़ सकती है।
हम्म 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 संजय संजय बिल्कुल नहीं, संजय जायसवाल जी का शानदार ट्रैक रिकॉर्ड रहा है काम करने का।
हम्म
उन्होंने बहुत बड़े बड़े काम किए वहाँ के लिए, बहुत बड़े बड़े काम एज इंडिविजुअल सांसद उनका बड़ा शानदार परफॉर्मेंस रहा है।
हम्म हम्म
और जनता इस बार चार सौ पार करा के और देश को विकसित राष्ट्र बनाने के मूड में है।
Manish Kashyap ने टिकट मांगा आपसे?
Manish Kashyap, मुझे नहीं लगता कि Manish Kashyap ने किसी से संपर्क किया हम लोगों से। और क्यों, मतलब जब हमारे यहाँ उतने कद्दावर लोग हैं जो मैंने कुछ सफलतम सांसद होंगे जिसमें कि संजय जायसवाल जी भी रहे हमारे यहाँ, तो क्यों फिर उनको बदलने की बात करना संभव नहीं है ना।
हम्म हम्म अच्छा, क्या Manish Kashyap को पहचानने में गलती कर गई बीजेपी? ऐसी ऐसे सवाल बिहार से ही उठकर आ रहे हैं।
अरे Manish Kashyap को बीजेपी क्यों पहचानने जाएगी? वो अपना एक देखिए कोई, हाँ
हम्म नहीं, वो भी विकास की बात करते हैं, वो भी कहते हैं कि हमें जो बिहार की जनता है उसे बिहार से बाहर ना जाना पड़े काम के लिए, शिक्षा की तलाश में।
हम्म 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 हम्म
वही चीज मोदी जी भी कहते हैं, वही चीज शाह जी भी कहते हैं कि बिहार की जो जनता, बिहार का जो युवा है वो वहीं पढ़े, वहीं नौकरी करे, अपने परिवार को ना छेड़े।
देखिए क्या है ना, देखिए हम्म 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 क्या है ना कि मैं अभी बेगूसराय चुनाव में था अठारह तारीख से, मैं इक्कीस की शाम को वहाँ लौटा हूँ।
हम्म
मैं अपने गांव में गया हुआ था, तो एक आदमी से कहा कि भाई ये आएगा तो बीस बीघा खेत आपके पास है, आपको बांट देना होगा दस बीघा।
हम्म हम्म
बोला हाँ बांट देंगे। बोला आपके पास पांच मकान है, उसमें तीन मकान बांट देना होगा।
हम्म
बोला बांट देंगे।
किसने कहा ये?
मैंने पूछा अपने गांव वाले से, बोला कि हाँ बांट देंगे, कर देंगे।
अच्छा। हम्म
इंडिया अलायंस ने जो एजेंडा लाया उस पर बात कर रहे थे, जो बात करते हैं कि ये कर देंगे वो कर देंगे।
हाँ हाँ हाँ।
फिर उनके पास एक मुट्ठा बीड़ी था, मैंने कहा ये बीड़ी बांटेंगे?
हम्म
बोला कि नहीं बीड़ी नहीं बांटेंगे।
बीड़ी?
बीड़ी जो लोग पीते हैं ना, तंबाकू, तो कहा कि ये नहीं बांटेंगे।
अच्छा बीड़ी जी।
मैंने कहा कि क्यों भाई, अब जमीन बांट सकते हो, मकान बांट सकते हो, धन बांट सकते हो, बीड़ी क्यों नहीं?
हम्म हम्म
कहा वो जमीन मकान धन तो मेरे पास है ही नहीं ना। तो वही हाल इनका है, जो है कुछ है ये कर ही नहीं सकते, है ही नहीं, उसको ये बांटने की बात करते हैं।
हाँ।
तो हवा हवाई बात करना और विषय है और वास्तविकता में उसको उतारना और विषय है।
हम्म हम्म
मोदी जी सपने नहीं हकीकत बुनते हैं, तभी तो लोग मोदी जी को चुनते हैं।
हम्म तो तीसरी बार आ रहे हैं आप लोग चार सौ पार के साथ।
बिल्कुल बिल्कुल, चार सौ पार के साथ तीसरी बार आ रहे हैं हम लोग।
जी। अच्छा, अब अब बात करते हैं तेजस्वी यादव के मछली वाले बयान की। बहुत रहा वो मीडिया की सुर्खियों में।
हम्म
आप बिहार में रहे, बिहार में उसका क्या इंपैक्ट पड़ा? जिस तरह नवरात्र के पहले दिन वीडियो अपलोड करना, हालांकि उन्होंने सफाई दी कि वो एक दिन पहले का था, लेकिन नवरात्र के पहले दिन अपलोड उन्होंने वीडियो किया, तो क्या प्रभाव रहा उसमें बिहार में?
हम्म देखिए मैं बताता हूँ मैं बता देता हूँ, नवरात्र के एक दिन पहले महालया होता है।
हम्म
इसको बिहार के सभी लोग इस शब्द से परिचित हुए, अब दिल्ली में अपरिचित है कि नहीं। महालया होता है।
हम्म
महालया वो दिन होता है जब हम देवी माँ को निमंत्रण देते हैं, आमंत्रित करते हैं कि आप आइए।
हम्म हम्म
बड़ा पवित्र दिन होता है। उस दिन तेजस्वी यादव जी एक तो सनातन का अपमान करने का, तुष्टिकरण की राजनीति के लिए सनातन का अपमान करने के लिए हेलीकॉप्टर में बैठकर मछली खाते हैं और दिखाते हैं।
हम्म
अरे आप जहर खा लीजिए ना, कौन आपको रोकने जा रहा है?
हम्म हम्म
लेकिन आप उसका वीडियो वायरल कर सनातन का अपमान क्यों करते हैं? इससे लोगों में आक्रोश है, गुस्सा है। दूसरा, वो हेलीकॉप्टर में बैठ करके बिहार की गरीबी का मजाक उड़ा रहे थे, बिहार के गरीब लोगों का मजाक उड़ा रहे थे कि आपके पास खाने को कुछ दिक्कत है, कुछ नहीं है, और देखिए हम हेलीकॉप्टर में बैठकर मछली रोटी उड़ा रहे हैं, मछली उड़ा रहे हैं।
हम्म नहीं, वो तो हर नेता हेलीकॉप्टर में प्रचार करता है।
हाँ, प्रचार करते हैं, लेकिन क्या वहाँ खास के वीडियो बना के तो कोई नहीं भेजते ना। आप अपने बंद कमरे में क्या करते हैं मुझे नहीं बोलना चाहिए, उसका वीडियो बना के प्रसारित करेंगे क्या?
हम्म हम्म
यही आपका राजनीति का स्तर रह गया है। उनके पास कोई मुद्दा नहीं बचा, कुछ बोलने के लिए है नहीं।
हम्म हम्म
तो पिताजी भी उनके जोकरे के लिए जाने जाते थे, वो भी कार्टून के, के तरह काम करते थे।
हम्म
तेजस्वी जी भी उसी लाइन पर हैं, जोकरे के पिताजी की तरह वो कर रहे हैं, और कोई नई बात इसमें नहीं है।
अच्छा, एक सवाल ओवैसी जी पर भी।
जी।
किशनगंज में चुनाव है इस बार, छब्बीस अप्रैल को जो मतदान होना, चार सीटों पर उसमें चुनाव है।
हम्म हम्म हम्म
किशनगंज में ओवैसी ने भी अपना उम्मीदवार उतारा है।
देखिए, ओवैसी जी पिछले बार भी उम्मीदवार उतारे थे, लेकिन इस बार जब मोदी जी की योजनाएं देश में काम करती है, जरा इसको समझिए, जब वो चार करोड़ पक्के मकान बनाकर देश में लोगों को दे रहे हैं, तो वह यह नहीं देखते कि किस जाति धर्म के लोग हैं।
हम्म हम्म
मुस्लिम भी बहुत लाभार्थी रहे हैं।
हम्म
उज्ज्वला योजना का लाभ, आयुष्मान कार्ड भारत, आप देखिए पटना कहीं आप एम्स में चले जाइए, चाहे दिल्ली के एम्स में आइए, तो आयुष्मान कार्ड योजना का लाभ लेने वाले अधिकतर आपको मुस्लिम समाज के लोग दिखेंगे।
हम्म
तो उन लोगों को भी पता है कि ओवैसी और कांग्रेस जैसे दलों ने इनको सिर्फ भरमाया, आज तक इनके लिए कुछ किया नहीं है, सिर्फ सिर्फ वोट लिया है, वोटिंग टूल्स की तरह इस्तेमाल किया।
वोट लिया है बस।
इनके अगर किसी ने कुछ किया तो मोदी जी ने किया।
अच्छा, अभी यूपी के जो डिप्टी सी एम है केशव प्रसाद मौर्य, उनका एक बयान आया कि मुसलमान हमें वोट दें या ना दें, मुसलमान हमें वोट दें या ना दें, हम सच बोलते रहेंगे।
हम्म जी हम्म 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 हम्म
तो क्या मान लिया जाए मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए आपको?
नहीं, ऐसा उन्होंने नहीं कहा। उन्होंने कहा वोट दे या नहीं दे, हम सच बोलते रहेंगे।
हम्म सच बोलते रहेंगे।
तो आज न कल वो देखेंगे ना कि भाई सच्चाई क्या है।
हम्म
और आज भारत का मुस्लिम समाज सच्चाई को देख रहा है कि उनके लिए कौन सही मायने में काम कर रहा है।
हम्म नहीं, देखिए सीधे शब्दों में अगर बात करूं, टाल मटोल से अलग, तेलंगाना में जो चुनाव हुआ वहां वहां मुस्लिम वोट बैंक ट्रांसफर हुआ कांग्रेस को, कांग्रेस ने जीत दर्ज की।
हम्म हम्म
उसके बाद करना, उससे पहले का कर्नाटक का चुनाव देख लीजिए आप, मुस्लिम वोट बैंक छिटका जे डी एस से और ट्रांसफर हुआ कांग्रेस को, जीत दर्ज की।
हम्म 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 कांग्रेस को
अब देश का मुसलमान, जमीन से खबर आ रही है, जमीन की ये हकीकत है, देश का मुसलमान अब कांग्रेस के बारे में सोच रहा है, भले ही वो उत्तर प्रदेश हो जहां अखिलेश यादव भले ही विधानसभा में एक मुख्य विपक्षी पार्टी है।
नहीं, मुझे लगता है कि देश का मुसलमान अब भाजपा के विषय में सोच रहा है, मोदी जी के विषय में सोच रहा है। हम लोग भी क्षेत्रों में काम करते हैं, उनको पता है कि उनका पक्का मकान शौचालय बना के मोदी जी ने दिया है।
हम्म हम्म
जब अनाज लोगों को दिया जाता है पाँच किलो,
नहीं, लाभार्थी वर्ग तो धोखा दे देता है ना कभी, पहले भी देखा गया है। अब लाभार्थी वर्ग को सभी वो सारा वोटर नहीं जोड़ सकते ना।
तो जो मुसलमान में इन लोगों ने क्या किया ना कि मुसलमानों को पढ़ने लिखने नहीं दिया, टायर का पंचर बनाने वाले से ऊपर उठने नहीं दिया।
हम्म हम्म
लेकिन जो मुस्लिम समाज भी अब आगे आ रहा है, पढ़ लिख रहा है, उसको समझ है कि कौन मेरे लिए क्या कर रहा है। अब भाजपा के नाम पर आप उनको भयभीत करके उनका वोट नहीं ले सकते।
हम्म
वो निश्चित रूप से मोदी जी के साथ है, मोदी जी को वोट करेंगे।
अच्छा, पहले चरण में मतदान बेहद कम रहा, बासठ फीसदी मतदान हुआ, तो विपक्ष का कहना है कि आपका वोटर नहीं निकला।
जी
पता है उसे कि मोदी जी हार रहे हैं, क्या ही वोट करें। आपका कहना है कि जो विपक्ष का जो वोटर है वो नहीं निकला कि भाई अब वो जीतेंगे तो नहीं, क्या ही करना वोट वोट डाल के।
देखिए क्या होता है ना कि जब किसी चुनाव में, आप तो अनुभवी पत्रकार रहे हैं, जब बहुत उत्साह तब होता है जब परिवर्तन करना होता है।
हाँ।
एक थंब रूल है कि जब बहुत एग्रेसिवनेस तब आता है जब परिवर्तन करना होता है।
हम्म हम्म
यहाँ देश की जनता मन बना चुकी है पहले ही कि अब की बार चार सौ पार, कोई परिवर्तन नहीं है, अंडर करंट लहर है।
हम्म
मोदी जी निश्चित रूप से तीसरी बार, उदासीनता ये लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं है।
उदास उदासीनता है वोटर में।
मैं एक दल का प्रवक्ता होने के नाते, भाजपा का प्रवक्ता होने के नाते ये कह रहा हूँ, ये अच्छा नहीं है और वोटिंग प्रतिशत बढ़ना चाहिए।
हम्म
मैं आपके चैनल के माध्यम से भी अपील करता हूँ कि वोटिंग प्रतिशत जरूर बढ़ना चाहिए।
हम्म हम्म
जितना बढ़ेगा मोदी जी उतनी मजबूती से तीसरी बार।
अच्छा, बंगाल और तमिलनाडु में वोटिंग प्रतिशत जो है वो अच्छा रहा।
देखिए अच्छा, बंगाल में हम लोग इस बार कम से कम पैंतीस सीट जीतने जा रहे हैं, ये तय मानिए।
हम्म अमित शाह जी का भी यही कहना है।
हाँ, कम से कम पैंतीस सीट हम लोग वहां जीतने जा रहे हैं, तय मानिए।
अच्छा, शाह जी का कल एक बयान आया कि आप हमें वोट दीजिए बीजेपी को और पैंतीस सीटें हम यहाँ जीत जाएंगे, और अगर हम यहाँ जीतते हैं तो टी एम सी के जो गुंडे हैं उन्हें उल्टा लटका कर जो है सबक सिखाया जाएगा।
हम्म तो अब देखिए ना, टी एम सी के गुंडे क्या करते थे, भाजपा के कार्यकर्ताओं को, वोटरों की हत्या करना, रोड पे दौड़ा दौड़ा के मारना।
हम्म
अभी देखिए महिलाओं के साथ जो कांड वहां पर हुआ, मतलब ऐसा संदेश खाली ऐसा होता है।
हम्म संदेश खाली में
और संदेश खाली का संदेश पूरे देश में पूरे देश में गया है जी।
एक और संदेश खाली निकल कर आया है सामने।
तो ऐसे तो इस तरह का ये लोग चीज़ों को दबा के रखते थे।
हम्म हम्म
अब ये चीज़ें मोदी जी की गारंटी है कि दबने वाली नहीं, आपका भ्रष्टाचार अपराध छुपेगा नहीं।
हम्म हम्म
आप तय मानिए, आप नकाबपोश आप बाहर आएंगे और सजा होगी आपको।
अच्छा, विपक्ष का ऐसा कहना है कि पहले चरण के बाद मोदी जी बौखलाए हुए हैं, बीजेपी बौखलाया हुआ है, इसीलिए मुद्दों से भटककर जो आप योजनाएं गिनवाते थे, चार सौ पार की बात करते थे, उससे अब हिंदू मुसलमान पर आ गए।
मैं हम देखिए, हम महंगाई की बात भी करते हैं, रोजगार की बात भी करते हैं। अगर आप थोड़ा समय दें, मैं आपको बता दूं कि ई पी एफ ओ के डाटा में दो हज़ार चौदह के पहले बारह करोड़ रजिस्ट्रेशन था, आज छब्बीस करोड़ रजिस्ट्रेशन उसमें है।
हम्म हम्म
तो चौदह करोड़ तो सिर्फ यहाँ इजाफा हुआ, बढ़ोतरी हुई।
हम्म
इसके अलावा करीब पैंतालीस करोड़ मुद्रा लोन, क्या इससे रोजगार सृजन नहीं हुआ होगा?
हम्म हम्म
एक लाख से अधिक स्टार्टअप, क्या इससे रोजगार सृजन नहीं हुआ?
हम्म
केंद्रीय नौकरियां यू पी के शासनकाल में छह लाख हुई थी, हमारे शासनकाल में यहाँ नौ लाख हुआ।
हम्म
यूनिकॉर्न, स्टार्टअप और इंफ्रास्ट्रक्चर में इतना तेजी से इन्वेस्टमेंट हो रहा है, दुनिया में सबसे तेज गति से, क्या इससे रोजगार सृजन नहीं हो रहा?
हम्म
आप मोबाइल देखिए ना, पहले मोबाइल पर क्या लिखा रहता था, made in China, made in Korea, आज लिखा रहता है मेड इन इंडिया।
हम्म
आज हम मोबाइल एक्सपोर्टर हो गए हैं, क्या इसे रोजगार सृजन नहीं हो रहा?
हम्म
लेकिन इंडिया अलायंस के लोग, कांग्रेस राजद के लोग इस तरह का अफवाह उड़ाते हैं कि रोजगार पर हिंदू मुसलमान पर वो आते हैं, हम लोग नहीं आते।
फिर फोकस हिंदू मुसलमान पर क्यों?
उन्होंने बात किया कि हम गहनाओं का गहनों का सर्वे करेंगे, ये करेंगे, वो आते हैं। वो राम मंदिर Ram Mandir से उनको भय लगता है।
अच्छा, मैं कल कुछ लोगों को सुन
राम हमारे राजनीति के केंद्र नहीं, हमारी नीति के केंद्र में राम है और रहेंगे, और हमें इस बात का गर्व है।
हम्म
लेकिन आप राम के मुद्दे पर खींच के, आपके पास चूंकि कोई मुद्दा उनको नहीं होता तो वो खींच के लाते हैं।
अच्छा, Ram Mandir का फायदा होगा?
कि हर चीज का फायदा होगा और Ram Mandir पर हमें गर्व है।
सी एस डी एस का रिपोर्ट तो कहता है कि दो परसेंट लोग मान रहे हैं कि Ram Mandir का फायदा होगा बस।
ठीक है, तो बाकी मोदी जी का इतना काम किया हुआ है, हम तो उसी पर चुनाव लड़ रहे हैं, तो Ram Mandir पर हम चुनाव लड़ भी नहीं रहे हैं।
अच्छा, लोगों का ये भी कहना है कि पहले की जो सरकारें थी, कांग्रेस की जो सरकारें थी, उसमें सिर्फ मुसलमान मुसलमान होता था, लेकिन अब हिंदू मुसलमान सिख ईसाई सब होगा और होना जरूरी भी है।
हम्म हम्म सब होता है। तब जो तब सबका साथ सबका विकास की बात तो तभी तो हम करते हैं।
हम्म
सबके लिए मोदी जी काम करते हैं, मोदी जी की योजनाएं सबके लिए होती हैं। और इस सभी जाति धर्म के लोगों ने देखा है इस देश में कि मोदी जी किसी के साथ अलग अलग बर्ताव व्यवहार नहीं करते।
हम्म हम्म
जो वोटर हैं वो भी, जो वोटर नहीं है वो भी, सबको एक साथ उन्होंने आगे बढ़ाने का काम किया।
अच्छा, आखिरी सवाल मैं Sam Pitroda पर लूंगा आपसे। Sam Pitroda ने आज जो कहा कि अमेरिका में ऐसा कानून है, पिता की जो संपत्ति है, पिता की अगर मृत्यु हो जाती है और वो नाम अपने बच्चों के नहीं करते हैं तो उसमें से पचपन फीसदी सरकार के पास चला जाता है, पैंतालीस फीसदी आगे बढ़ जाता है।
हम्म
वो प्रस्ताव दिया है कि ऐसा हिंदुस्तान में भी हो सकता है।
हम्म देखिए, ये लोग संविधान बदलने की बात करते हैं, जो कि इस देश में तय मान लीजिए जब तक भाजपा रहेगी संविधान बदलने की बात हो नहीं सकती।
हम्म हम्म
और अब तो अंबेडकर साहब स्वयं भी चाहे ना तो इस देश के संविधान कानून में परिवर्तन हो नहीं सकता।
हम्म हम्म
ये लोग अफवाह फैलाने भर की बात करते हैं। लालू जी बिहार में अफवाह फैलाते हैं, ये लोग अफवाह फैलाना चाहते हैं, इनके अफवाह का कोई असर नहीं होना है। देश निर्बाध गति से देश संशोधन तो समय समय पर शुरू से होता आ रहा है, शुरू से होता आ रहा है।
संशोधन तो हो सकता है। हाँ जी
लेकिन इस तरह का कानून जो आप बता रहे हैं, ये लगभग वैसा ही है कि संपत्ति बांट देंगे, रीडिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ करेंगे, लगभग वैसा ही है।
हाँ हम्म
ये कम्युनिस्ट के राज्यों में पहले हो चुका है, रसा में ये सफल नहीं हुआ, रसा में ये प्रयोग हो चुका है।
हम्म सफल नहीं हुआ लेकिन। हम्म
सैनिक लोग नौकरी छोड़ छोड़ के आ गए थे वहां से।
हम्म
वही प्रयोग ये बिहार में करना, देश में करना चाह रहे हैं, सफल नहीं होगा।
हम्म
और ये असफल प्रयोग को दुनिया ने पहले देखा है।
हम्म
ये कोई कांग्रेस के मैनिफेस्टो में कोई नई बात नहीं आई है।
हम्म
घिसा पिटा कम्युनिस्ट का एजेंडा जो कि पहले फ्लॉप हो चुका है, ये उसको लेकर के आया है।
अच्छा, एक सवाल ये भी है कि अब कांग्रेस पार्टी में जो एक साउथ का जो लॉबी है वो ज्यादा हावी है, इसलिए साउथ की सोच पर जो है ज्यादातर उनकी राय मशवरा जो भी कुछ है, Ram Mandir का विरोध करना, Ram Mandir में प्राण प्रतिष्ठा में नहीं जाना, तमाम तरीके के बयान आरोप हैं।
नहीं नहीं, साउथ का ऐसा नहीं है कि
साउथ मतलब अब कांग्रेस भी कहने लगी है कि साउथ में बीजेपी मजबूत नहीं है, उत्तर में बीजेपी है, साउथ में हम हैं, इस तरह की।
नहीं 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 अपना फेस बचाने के लिए कुछ बोलते। कांग्रेस कहाँ है देश में? बावन सीट पर आज है और अभी जो चुनाव होगा आप तीस से भी कम सीट पर इस देश में रहने वाले हैं।
हम्म
आप अपनी हार का ठीकरा आप नॉर्थ साउथ को देश में बांटकर करना चाहते हैं तो ये देश हित में अच्छा नहीं है।
हम्म हम्म
और ये एजेंडा आपका हम लोग नहीं चलने देंगे कि आप नॉर्थ साउथ को बांटने की बात करेंगे।
हम्म
ये सब उनके हिडन एजेंडे में है कि उन्होंने देश बांटने का इतिहास उनका पहले का भी रहा है और फिर से वो चाह रहे हैं कि एक बार देश बटे, जो हम लोग यहाँ किसी हाल में नहीं होने देंगे।
हम्म चलिए, आखिर में मतदाताओं के लिए एक संदेश। बिहार की भी चार सीटों पर जो है चुनाव है, छब्बीस अप्रैल में लगभग अठासी उनासी सीटों पर चुनाव होने वाला है।
जी, खूब कस के सब लोग वोटिंग करिए, वोटिंग प्रतिशत बहुत बढ़िया हो, ये मेरी अपील भी है। और अब की बार तीसरी बार फिर से मोदी सरकार आपके साथ।
तो ये थे हमारे साथ बिहार बीजेपी के प्रदेश प्रवक्ता नीरज कुमार जी। ज्यादातर मुद्दों पर बात की, कांग्रेस के मैनिफेस्टो पर भी बात की, पप्पू यादव पर भी बात की और आपका Manish Kashyap पर भी बात की, Pawan Singh पर भी बात की, तमाम मुद्दों पर बात की और आखिर में संदेश यही है कि बीजेपी इस बार चार सौ पार जीतने जा रही है। ऐसी बीजेपी ने जो हुंकार भरी थी वो होता हुआ इन्हें जमीन पर नजर आ रहा है। साथ में N M F news की तरफ से भी मतदाताओं को एक संदेश के ज्यादा से ज्यादा मतदान के लिए घर से निकलें, क्योंकि पांच साल में एक बार मतदान होता है। आप वोट किसी को भी करें, जो आपका कैंडिडेट है, जो आपका पार्टी है, लेकिन मतदान जरूर करें। नीरज जी बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार।
धन्यवाद।